जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल GS StuDy Pro में। दोस्तों, इस वक्त झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी jssc की तरफ से एक बड़ा अपडेट निकल के सामने आ रही है और यह अपडेट देखने के बाद आप गदगद हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, यह है झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2000 नोटिफिकेशन, एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन, जो कि विज्ञापन संख्या एक या फिर आप कह सकते हैं कि 2022 का ये पहला विज्ञापन है जो कि झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के रूप में निकाला गया है, अर्थात jecce 2022। उत्पाद सिपाही की भर्ती की प्रक्रिया शुरू होगी अब, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन अब निकल चुका है। jssc द्वारा जारी किए गए एग्जामिनेशन कैलेंडर में भी उन्होंने मैट्रिक स्तर के एग्जामिनेशन की विज्ञापन आने की संभावित तिथि मार्च माह में रखी थी, लेकिन अब उससे पहले ही फरवरी माह के प्रथम सप्ताह में ही, ठीक से सेकंड सप्ताह आया भी नहीं है, ठीक है, इसी में इन्होंने एडवर्टीजमेंट निकाल दिया है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी तो नहीं दे पाऊंगा, पूरी जानकारी, क्योंकि समय का अभाव है, वीडियो मुझे जल्दी बनाना है, ठीक है, लेकिन मैं इसमें आपको कुछ महत्वपूर्ण बातों को रख दूंगा जिससे कि आप आश्वस्त हो जाएं, आपको क्लियर हो जाए कि इस vacancy में ऐसा क्या-क्या बदलाव किया गया है, क्या-क्या इसमें मेन मेन पॉइंट है। जी तो दोस्तों, वीडियो को लाइक करके सभी तक शेयर कर दे, उन सभी नौजवानों तक शेयर कर दे जो झारखंड में पुलिस की नौकरी करने की इच्छा रखते हों। और साथ ही साथ पुलिस डिपार्टमेंट के बारे में और भी अपडेट पाने के लिए मेक श्योर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको यहाँ से ऑथेंटिकेशन और विश्वसनीय जानकारी मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि ये वही vacancy है जो पिछले दिनों रद्द की गई थी, यानी झारखंड उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2018 में सम्मिलित हुए वैसे आवेदक जो इस विज्ञापन की शर्तों यथा शैक्षणिक योग्यता, निर्धारित आयु सीमा तथा अन्य अर्हतांकों के अंतर्गत आवेदन देने के पात्र होंगे, वैसे आवेदकों से पुनः आवेदन देना होगा। यानी कि वो, ये वही vacancy जिसको रद्द किया गया था, ठीक है। इसके लिए इन्हें पुनः परीक्षा शुल्क नहीं देना होगा, परंतु उन्हें जो नए आवेदन फॉर्म भरेंगे उसमें पूर्व समर्पित आवेदन, आवेदन का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको फिल करना होगा, जन्मतिथि दर्ज कराना अनिवार्य होगा। तो इसमें देखते हैं दोस्तों कि टोटल कितनी vacancy निकली है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि पाँच सौ तिरासी, तीस और बारह, यानी लगभग लगभग इसमें छह सौ प्लस vacancy निकल रहा है। देख लीजिए, शारीरिक दक्षता जो मांगा गया है, शारीरिक जो माप होता है एक उत्पाद सिपाही के लिए, उसमें देख लीजिए अनारक्षित एवं ईडब्ल्यूएस वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर चाहिए ऊंचाई और सीना में चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर। वहीं पर एसटी के लिए 155 सेंटीमीटर और सीना चाहिए उनको 79 सेंटीमीटर, ठीक है दोस्तों। और अनुसूचित जाति के लिए भी 155, सीना चाहिए 79, बी सी वन और बी सी टू का दोनों के लिए 160 60 और न्यून सीमा भी चाहिए, वो भी न्यूनतम इक्यासी सेंटीमीटर होनी चाहिए। महिला की जो हाइट है वो 148 सेंटीमीटर होनी चाहिए और सीना का माप तो उसमें किया जाता नहीं है। साथ ही साथ अभ्यर्थियों के शारीरिक बनावट में घुटना मुड़ना, धनु पैर, समतल पैर, स्फीत सिरा, उंगलियों का उचित ढंग से नहीं घूमना, दृष्टि दोष, है ना, कलर ब्लाइंडनेस, रतौंधी, ठीक है, ये सब जो भी है, ये सब के बारे में हालांकि मैं बाद में एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। जिस दोस्तों इसमें आप देख लीजिए कि आयु सीमा की जो गणना होगी वो न्यूनतम आयु सीमा वो एक आठ दो हज़ार बाईस से और अधिकतम आयु सीमा भी एक आठ दो हज़ार बाईस से ही गणना की जाएगी। और न्यूनतम आयु जो होनी चाहिए वो अट्ठारह वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम देख लीजिए कि कब है कि पच्चीस वर्ष पच्चीस वर्ष होना चाहिए आर्थिक एवं अनारक्षित एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए, और B C one B C two के लिए सत्ताईस वर्ष होना चाहिए। महिलाओं का चाहे वो ई डब्ल्यू एस का हो या फिर पिछड़ा वर्ग का हो, ठीक है, सभी के लिए अट्ठाईस वर्ष अधिकतम आयु जो है वो रखी गई है। एस सी एस टी और पुरुष एवं महिला दोनों के लिए तीस वर्ष का यहाँ पर किया गया। वहीं भूतपूर्व सैनिकों को अधिकतम पाँच साल की जो है अतिरिक्त छूट दी जाएगी। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स का मांग किया जाएगा वो डॉक्यूमेंट किस आधार पर होगा उसके विषय में मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। उसमें मैं आपको क्लियर बताऊंगा कि क्या डेट रखा गया है इसके लिए, कौन सा डेट का चलेगा, कौन सा डेट का इसमें सर्टिफिकेट नहीं चलेगा, उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा जिसके माध्यम से मैं आपको इतनी सारी जानकारी दे पाऊंगा। अगर मैं इस वीडियो में जानकारी देता हूं तो वीडियो जो है वो बहुत लंबी हो जा रही है, मैं इसको पूरी नहीं कर पाऊंगा इस वीडियो में, इसलिए आ, मैं आपको अभी जानकारी नहीं दे पाऊंगा।